हेलो फ्रेंड्स, ये गणपति जी के तोरण का फर्स्ट पार्ट मैंने बनाया है। अभी मैं आपको दिखा रही हूँ कि कितना थ्रेड हम लोग को लगेगा। हम लोग येलो कलर का चार मीटर का दो थ्रेड यूज़ करने वाले और ग्रीन ग्रीन कलर का हम लोग चार मीटर वाला ट्वेंटी टू थ्रेड यूज़ करने वाले। फर्स्ट मैंने yellow colour, lemon yellow colour लिया है और उसका मैंने दो थ्रेड अटैच किया है टाइंग नॉट लगा के और फिर हम लोग ग्रीन कलर का थ्रेड यूज़ करेंगे। आ, मैंने ग्रीन कलर का थ्रेड पूरा ट्वेंटी टू यूज़ किया है। तो पूरा ट्वेंटी टू यूज़ लगाने के बाद फिर से हम लोग को येलो दो लगाना है, फिर से ग्रीन ट्वेंटी टू लगाना है, फिर से येलो, ऐसा हम लोग को चार स्टेप करना है पूरा, चार पत्ते बनाने वाले हैं हम लोग ग्रीन कलर के और ये येलो कलर हमारा बॉर्डर में आएगा। उसके बाद हम लोग येलो कलर का फर्स्ट सिंगल नॉट लगाएंगे, स्क्वायर नॉट लगाएंगे। फिर उसके बाद जितने भी बाईस धागे हम लोग ने ज्वाइन किए हैं थ्रेड, उसका हम लोग ग्यारह स्क्वायर नॉट लगाएंगे, पूरा टोटल ग्यारह स्क्वायर नॉट आता है। फिर उसके बाद एक फिर से येलो कलर का स्क्वायर नॉट आता है। यही सेम हम लोग लाइन बनाते जाएंगे स्क्वायर नॉट का। इसके बाद एक लाइन होने के बाद हम लोग दूसरा लाइन भी बनाएंगे। दूसरा लाइन पूरा करने के बाद हम लोग उसमें मनी डालने वाले। पहले तो पूरा स्क्वायर नॉट का देख लो, पहला ये एक ही स्क्वायर नॉट येलो कलर का स्क्वायर नॉट आता है, उसके बाद ग्रीन कलर के पूरे ग्यारह स्क्वायर नॉट आते हैं और यही सेम कंटिन्यू आते हैं। लास्ट में खाली येलो कलर एक्स्ट्रा आता है, लेमन येलो कलर का स्क्वायर नॉट. ये सब धागे अटैच करने के बाद आप लोग ऐसा स्क्वायर नॉट लगा सकते हैं। और आपका डोर का साइज़ अगर लंबा होगा, बड़ा होगा, तो आप उसमें ग्रीन कलर का दो दो धागा एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं सब पत्ती में। और जो मैंने येलो कलर का धागा लगाया उसका खाली दो ही रखना है क्योंकि वो बॉर्डर में आएगा, इसलिए उसको ज़्यादा बढ़ाना नहीं है। आपका डोर का साइज़ अगर बड़ा होगा तो आप ग्रीन में बढ़ा सकते हैं। और इसके बाद ये पूरा लाइन करेंगे हम लोग कंप्लीट स्क्वायर नॉट का। इसके बाद आएगा मनी का, दो लाइन लगाने के बाद हम लोग मनी अटैच करेंगे। तो मैंने क्रॉस कनेक्शन क्रॉस कलर लिया है, लेमन येलो कलर के थ्रेड में मैंने ग्रीन कलर का मनी यूज़ किया है और ग्रीन कलर के थ्रेड में मैंने येलो कलर का मनी यूज़ किया है। और फिर मैंने ऐसा पूरा पूरा लाइन डाला है उसमें मनी का। ये मैंने जो मनी यूज़ किया है उसको रोज़ मनी बोलते हैं। और ये पूरा मैंने ग्रीन कलर के धागे में पूरा ग्यारह मनी डाला है रोज़ कलर का। और मुझे पूरा मनी कितना लगा है, फोर्टी फोर मनी लगा है मुझे पूरा लेमन येलो कलर का। और ग्रीन कलर का मुझे खाली चार मनी पाँच मनी लगा है पूरा। तो आप इसके हिसाब से ये मनी ला सकते हैं। इसके बाद मैंने तो खाली नीचे लटकन लगाया है, उसमें इतना मनी ऐड नहीं किया है, इसमें कुछ भी मनी नहीं लगता है, खाली रोज़ मनी लगता है आपको फोर्टी फोर और एक ग्रीन कलर का मनी पाँच लगता है।
रोज़ मनी दिखने में अच्छा लगता है, इसलिए मैंने वो लिया है। इसके अलावा आप चाहिए तो दूसरा मनी भी यूज़ कर सकते हैं, मटका मनी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ये क्रॉस कॉम्बिनेशन करके मैंने मनी का चॉइस किया है। मनी का मैं तो सिंगल लाइन लाइन ही लगा रही हूँ, आपको चाहिए तो आप डबल लाइन भी लगा सकते हैं मनी का। लेकिन मेरे हिसाब से मेरी पट्टी छोटी ही बनानी है मुझे तो मैंने एक ही लाइन बनाई एक ही लाइन लगाई है मनी की। ये मेरा आधा अधूरा बाकी था, इसलिए मैं स्क्वायर नॉट लगा के कंप्लीट कर रही हूँ। अभी ये मैं पूरा स्क्वायर नॉट लगाऊँगी, उसके बाद उसमें मनी लगा दूँगी। ग्रीन कलर ने मैं, मैंने ग्रीन कलर में जानबूझ के लेमन येलो कलर का मनी लिया है, क्योंकि वो हाईलाइट हो जाता है, दिख जाता है हम लोग को कि हम लोग ने लेमन येलो कलर का मनी लगाया। और येलो, लेमन येलो कलर में मैंने ग्रीन कलर का मनी यूज़ किया है, क्योंकि वो भी हाईलाइट हो जाएगा लेमन येलो कलर में। अगर मैं उधर लेमन येलो कलर लगाती तो वो ज़्यादा दिखता ही नहीं मतलब खूब बहुत कम दिखता, इसलिए क्रॉस कॉम्बिनेशन कलर लिया है मैंने और मुझे मिल भी गया, इसलिए वो अच्छा भी लग रहा है। आपको चाहिए तो आप दूसरा कलर भी चॉइस कर सकते हैं, पिंक लगा सकते हैं, पूरा एक ही कलर का। देखो ये लेमन येलो में मैंने ग्रीन मनी लगाया है, अच्छा दिख रहा है ना वो पूरा। तो अभी ये पूरा कंप्लीट होने के बाद हम लोग फिर से नीचे दो मनी के बीच के धागे लेंगे हम लोग। ये एक मनी और दूसरा मनी, उसका एक एक धागा और फिर बीच वाले दो धागे लेके हम लोग स्क्वायर नॉट लगाएंगे। आप चाहिए तो पूरा मतलब मनी के नीचे भी स्क्वायर नॉट लगा सकते हैं, लेकिन मैंने ऐसा ही ये स्क्वायर नॉट चॉइस किया, दो मनी के बीच वाला स्क्वायर नॉट. तो ये भी हम लोग पूरा लाइन बनाएंगे, ऐसा हम लोग फोर लाइन बनाने वाले हैं टोटल स्क्वायर नॉट का। नीचे से फिर से हॉरिजॉन्टल स्क्वायर नॉट की चार लाइन बनाएंगे। ये मैं खुद से ही डिज़ाइन कर रही हूँ, इसलिए मैं ट्राई करके करके देख रही हूँ कि कैसा अच्छा लगता है, कैसा नहीं अच्छा लगता है। तो फाइनल में आपको दिख ही जाएगा। मैंने वैसे भी स्टार्टिंग में आपको फ़ोटो दिखा दिया है तोरण का।
इस तरह मैंने पूरा एक सिंगल लाइन बना लिया। अभी मैंने देखो पूरा लाइन, दो लाइन बनाया, तीन, तीसरा लाइन भी कंप्लीट किया है मैंने। अभी हम लोग फोर्थ लाइन भी लगाएंगे, उसके बाद उसको सेक्शन में डिवाइड करेंगे, चार सेक्शन बनाएंगे उसके पूरे ग्रीन कलर के ऐसे चार चार पत्ते जैसे डिज़ाइन बनाने वाले हैं। अभी ये देखो ये थर्ड लाइन कंप्लीट होने के बाद मैं फोर्थ फोर्थ लाइन भी बनाएगी। अभी मैं आपको पूरा पट्टी कैसा दिखता है वो दिखा रही हूँ। देखो ये पट्टी इतना अच्छा दिखता है, मनी कॉम्बिनेशन पूरा हाईलाइट हो जाता है। इसके बाद हम लोग फिर से एक स्क्वायर नॉट का लाइन लगा देते हैं, क्योंकि पट्टी मेरे को वो छोटी लग रही है तो मैं फिर से एक स्क्वायर नॉट की लाइन लगाने वाली हूँ। उसके बाद हम लोग नीचे पत्ती का डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे। ये देखो ये चौथी लाइन डाल रही हूँ मैं। ये पूरा फोर्थ लाइन होने के बाद हम लोग चार पार्ट डिवाइड कर देंगे। येलो येलो कलर जो बीच में लगा है उसको हम लोग डिवाइड कर देंगे। दो धागे येलो को इधर इधर लेना है और दो येलो कलर का धागा उधर लेना है ग्रीन कलर के डिज़ाइन में। अभी ये देखो हम लोग ने ऐसा सेक्शन किया है, दो दो धागे लगाए हैं हम लोग ने येलो कलर के, उसको एक एक इधर एक उधर लिया है। फिर ऐसा पूरा हम लोग डिज़ाइन करेंगे। इस तरह आपको ये तोरण का डिज़ाइन बनाना है धीरे धीरे, बहुत लेंदी है लेकिन बनाने का है। देखो ये पूरा पत्ती मैंने बनाया नीचे कंटिन्यू स्क्वायर नॉट ही लगाया है, सिंपल है एकदम। खाली बॉर्डर में येलो कलर आएगा तो आपको वो डिवाइड हो जाएगा सेक्शन उसमें, इसलिए मैंने एक कॉमन बीच में येलो कलर लिया था, सेक्शन डिवाइड होगा वो दिखेगा इसलिए। देखिए अभी इसके बाद हम लोग ऐसा ही कंटिन्यू डिज़ाइन करेंगे। मैं क्रॉस करके मतलब वर्टिकल डिज़ाइन बनाती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा, स्क्वायर नॉट लगाते टाइम मैं वर्टिकल लगाती हूँ क्योंकि वो फिर मेरे को लेने में ईजी जाता है। पहले वाले स्क्वायर नॉट से दो धागे और बाकी बाजू में दो धागे लेने का और कंटिन्यू करने के। और जब भी आप सीधा लाइन लगाते हो हॉरिजॉन्टल तो आपको पूरा चार धागे अलग से लेना पड़ता है, तो मेरे को वर्टिकल ज़्यादा इजी पड़ता है करने को। अभी ये ऐसा हम लोग पूरा जो हॉरिजॉन्टल लाइन है वो पूरा हम लोग कितना लगाएंगे, एटीन लगाएंगे पूरा। अभी देखिए जो पहला हम लोग ने येलो वाला लाइन बनाया ना वो हमारा पूरा नो स्क्वायर नॉट आएगा, और जो हमने हॉरिजॉन्टल लाइन बनाया ना वो पूरा हमारा पूरा एटीन लाइन्स आता है। फिर ये एटीन लाइन्स कंप्लीट होने के बाद हम लोग वर्टिकल लाइन बनाएंगे दोनों साइड से, मतलब एक ट्रायंगल शेप आ जाएगा। आ, हम लोग को फिनिशिंग के लिए पूरा एक ट्रायंगल शेप नीचे चाहिए, तो ऐसे ही करके हम लोग पूरा ट्रायंगल जैसा डिज़ाइन नीचे बनाने वाले हैं। अभी ये हम लोग बनाते हैं, थोड़ा थोड़ा डिज़ाइन आपको समझेगा बाद में।
आपको अगर चाहिए तो आप ये डिज़ाइन बढ़ा भी सकते हैं नीचे, आपको अगर हाइट में ज़्यादा चाहिए डिज़ाइन तो। अभी मैं ये देख रही हूँ कि मेरा अगर स्क्वायर जैसा शेप तो नहीं हो रहा है, लेकिन ये हो गया है परफेक्ट। ऊपर भी हमारा फोर लाइन है ना पट्टी का, तो ये पूरा ट्रायंगल जैसा दिख रहा है मुझे थोड़ा थोड़ा। इसके बाद मैं सेंटर देख रही हूँ, क्योंकि मुझे सेंटर में पूरा ट्रायंगल आना चाहिए, वो ट्रायंगल का कोना सेंटर में आना चाहिए।
तो इस तरह देखो ये पूरा डिज़ाइन हम लोग ने बना लिया है पत्ती जैसा। और ये पूरा चार पत्ती पत्ती बनाया है मैंने, पेंटागन टाइप है, पांच कोन है उसको। और ये देखिए आप डिज़ाइन मनी भी नहीं दिख रहा है आपको, अच्छे से लगाया मैंने। और इधर चार लाइन पट्टी का बना के मैंने फिर सेक्शन बना दिया है येलो कलर का बॉर्डर लगा के। अभी इसके बाद हम लोग बॉर्डर भी करेंगे फिनिशिंग, लेकिन मैंने वो सब लास्ट में किया है। अभी इसके बाद सेकंड ट्यूटोरियल रहेगा हमारा गणपति जी, तो वो भी देखना मत भूलिए। Thank.